जहिन दो यू नो आवर किड्नी इज रेट्रो पेरिटोनियल औरगन तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रेट्रो पेरिटोनियल औरगन कहते किसे तो ऐसे औरगन जो हमारे बोडी के अब्डॉम्नल कैबटी के इनर वाल के बहुत नजदीक होते हैं ऐसे औरगन को हम रेट्रो पेरिटोनियल औरगन कहते हैं रेट्रो पेरिटोनियल औरगन का मतलब होगा जो औरगन्स पेरिटोनियम लाइनिंग के बहुत नजदीक हो ऐसे औरगन को रेट्रो पेरिटोनियल औरगन कहा जा सकता है पेरिटोनियम लाइनिंग को ही हम सिलोमिक लाइनिंग के नाम से जान सकते हैं या अब्डामिनल कैप्टी के इनर वाल को पेरिटोनियम लाइनिंग करते हैं और पेरिटोनियम लाइनिंग को ही सिलोमिक लाइनिंग कर सकते हैं तो हमारा kidney abdominal cavity के dorsal side में means पीछे की तरब dorsal means पीछे होगा तो back side में या dorsal side में abdominal cavity के inner wall के बहुत ही close होता है इसलिए kidney को retroperitonial organ के नाम से जाना जाता है हमारे kidney का shape vein shape होता है अगर kidney के location पे चर्चा करें तो हमारा kidney या last thoracic vertebrae और third lumber vertebrae के बीच में situated होता है तो kidney located between last thoracic and third lumber vertebrae हमारे kidney का main काम होता है urine का formation करना Thank you, take care, jayhin या हुए 씨, टोडना प्रहा है का ओiquए कि टना ना अड्यक हुए ज़ी बुआ कि में जरत ज़ी ला से शूज से से च में ऐर心 है करो